अध्याय 20 थीक है तुम्हें दूंगा सो वे भी गए फिर उसने दूसरे और तीसरे पहर के निकट निकल कर वैसा ही किया और एक घंटा दिन रहे फिर निकल कर औरों को खड़े पाया और उनसे कहा तुम क्यूं यहां दिन भर बेकार खड़े रहे उन्होंने उससे कहा इसलिए कि किसी ने हमें मजदूरी पर नहीं लगाया उसने उनसे कहा तुम भी दाक की बारी में जाओ सांज को दाक की बारी के स्वामी ने अपने भंडारी से कहा मजदूरों को बुला कर पिछलों से लेकर पहिलों तक उन्हें मजदूरी दे दे सो जब वे आए जो घंटा भर दिन रहे लगाए गए थे तो उन्हें एक एक दिनार मिला जो पहिले आए उन्होंने ये समझा कि हमें अधिक मिलेगा परन्तु उन्हें भी एक ही एक दिनार मिला जब मिला तो वे ग्रिहस्त पर कुड़कुडा कर कहने लगे इन पिछलों ने एक ही घंटा काम किया और तूने हमारे बराबर कर दिया जिनोंने दिन भर का भार उठाया और धूप सही उसने उन्हें से एक को उत्तर दिया हे मित्र मैं तुझसे कुछ अन्याय नहीं करता क्या तूने मुझसे एक दिनार न ठहराया था जो तेरा है उठा ले और चला जा मेरी इच्छा ये है कि जितना तुझे उतना ही इस पिछले को भी दूँ क्या उचित नहीं कि मैं अपने माल से जो चाहूं सो करूं क्या तू मेरे भले होने के कारण बुरी दृष्टी से देखता है इसी रीती से जो पिछले हैं वे पहले होंगे और जो पहले हैं वे पिछले होंगे येशू यरूशलेम को जाते हुए बारहे चेलों को एकांत में ले गया और मार्ग में उनसे कहने लगा देखो हम यरूशलेम को जाते हैं और मनुश्य का पुत्र महायाजकों और शास्त्रियों के हाथ पकड़वाया जाएगा और वे उसको घात के योग्य ठहराएंगे और उसको अन्य जातियों के हाथ सौपेंगे कि वे उसे ठटों में उड़ाए और कोडे मारे और क्रूस पर चड़ाएं और वो तीसरे दिन जिलाया जाएगा तब जब्दी के पुत्रों की माता ने अपने पुत्रों के साथ उसके पास आकर प्रणाम किया और वो उससे कुछ मांगने लगी उसने उससे कहा तू क्या चाहती है वो उससे बोली ये कहे कि मेरे ये दो पुत्र तेरे राज्य में एक तेरे दाहिने और एक तेरे बाई बैठे जीशू ने उत्तर दिया तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो जो कटोरा मैं पीने पर हूँ क्या तुम पी सकते हो उन्होंने उससे कहा पी सकते हैं? उसने उनसे कहा तुम मेरा कटोरा तो पियोगे पर अपने दाहिने बाएं किसी को बेठाना मेरा काम नहीं पर जिनके लिए मेरे पिता की ओर से तयार किया गया, उन्हीं के लिए है। ये सुनकर दसों चेले उन दोनों भाईयों पर कृत हुए। येश्व ने उन्हें पास बुला कर कहा। जैसे की मनुष्य का पुत्र, वो इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए। परन्तु इसलिए आया कि आप सेवा टहल करे। और बहुतों की छुड़ोती के लिए अपना प्राण दे। जब वे यरीहु से निकल रहे थे, तो एक बड़ी भीड उसके पीछे हो ली। और देखो, दो अंधे, जो सड़क के किनारे बैठे थे, ये सुनकर की येशु जा रहा है, पुकार कर कहने लगे, लोगों ने उन्हें डाटा के चुप रहें, पर वे और भी चिला कर बोले, ये प्रभू, दाउद की संतान हम पर दया कर। येशु ने खड़े बोकर उन्हें बुलाया और कहा, तुम क्या चाहते हो कि मैं तुमारे लिए करूं। उन्हों ने उससे कहा, ये प्रभू, ये कि हमारी आँखें खुल जाएं। येशु ने तरस खाकर उनकी आँखें चुई और वे तुरंट देखने लगें, और उसके पीछे हो लिए।